आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स करो सपाया। बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ, अभी डाउट करें। अभी ग्याद करना है, जैसा कि हम जानते हैं कि टाउ है, इसका मान होता है, यानि जो बल आघून होता है, बल आघून का मान होता है, वो dau होता है, m cross b जानी mb sin theta अगर हम इसको अधिकतम मान याद करना चाहते हैं अर्थाथ d tau upon d theta बराबर हम अफकलन करेंगे mb sin theta और mb sin theta के अफकलन में m हमारा नियत है b हमारा एक समान दे रखा है उसने ठेक है तो हमें अफकलन करना है सिर्फ sin theta sin theta का जो अफकलन है वो हो जाएगा हमारे पास cos theta अर्थाथ d tau upon d theta का मान हमें ग्याद हो गया mb cos theta अब यदि हम d tau upon d theta को अधिकतम करना चाहते हैं d tau upon d theta का हम अधिकतम मान ग्याद करना चाहते हैं चुकि m आपका नियत है b आपका नियत है तो सिर्फ हमें cos theta जो है इसका अधिकतम मान ग्याद करना पड़ेगा चुकि हम जानते हैं कि cos theta का जो अधिकतम मान है cos theta का जो maximum मान है अधिकतम मान है वो होता है plus 1 और cos theta का जो plus 1 होता है वो होता है theta बराबर 0 degree पर पर्थाद ये कहना चाहरा है कि जब आपका जो चुम्बक है ठीक है वो समांतर हो जाएगा जब आपका चुम्बक जो है वो समांतर हो जाएगा किसके जो आपका चुम्बक के छेतर है उसके तो उस इस्तिती में इस पर लगने वाला जो टाओ है वो अधिक्तम होगा और उसक mb cos theta के बराबर जैसे बात करते हैं तो mb ये cos theta इसकी दर थी मतलब mb cos theta तो ये theta जब हम 0 रखेंगे तो ये मान हमें ग्यात हो जाएगा mb और ये ही इसका अधिक्तम मान होगा इसकी जो अधिक्तम दर होगी वो ये ही होगी अर्था theta बराबर 0 हमारा अभी स्टुत्तर होगा अब इसमें हम option चेक कर लेते हैं theta बराबर 0 पर हमें अधिक्तम मान ग्यात हो जाए